दोस्तों, Xiaomi ने आज अपना flagship phone Mi5 launch कर दिया है और आज इस वीडियो में मैं आपसे उसी के बारे में बात करने वाला हूं। Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जिस दिन का हम सबको बेसब्री से इंतजार था वो दिन आज था। MWC Barcelona में Xiaomi का एक लाइव इवेंट था जहां पे हुगो बारा ने, जो उनके वाइस प्रेसिडेंट हैं, Mi5 को रिलीज किया। उससे पहले एक और फोन भी आया है Mi 4S, जिसकी वीडियो मैं एक अलग से बनाऊंगा। लेकिन अभी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि Mi5 में क्या कुछ खास है, क्या कुछ नए फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं, क्या ये फोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, या फिर और जो डिटेल्स हैं टेक्निकल डिटेल्स, वो मैं आपसे आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं फोन के डिजाइन की। तो डिजाइन फोन का एकदम यूनिक नहीं है। Xiaomi की तरफ से अगर मैं बात करता हूं तो काफी हद तक वो मिलता है Mi Note से, लेकिन डिजाइन एकदम अल्टीमेट है, एकदम प्रीमियम डिजाइन आपको देखने को मिलता है। फोन का जो स्क्रीन साइज है उसको इतना बढ़ा के नहीं रखा गया है, इस बार 5.15 इंच का आपको स्क्रीन देखने को मिलता है। जो Mi 4 था उसका स्क्रीन साइज था 5 इंच का, तो हल्का सा बढ़ाया गया है 5.15 इंचेस। लेकिन जो रेजोल्यूशन है वो आपको मिलता है क्वाड HD। ये एक IPS screen है और काफी ब्राइट है। Xiaomi ने ऐसा बोला है कि उसके अंदर 16 LEDs हैं स्क्रीन को पावर देने के लिए, तो काफी ब्राइटनेस आपको देखने को मिलेगी स्क्रीन में। उसके अलावा जो ओवरऑल डायमेंशन है वो काफी कॉम्पैक्ट रखे गए हैं, आपको बेजल्स बिल्कुल भी नजर नहीं आती हैं। जो साइज है वो आपको मिलता है 144.55 mm, 69.2 mm और जो फोन की थिकनेस है वो आपको मिलती है 7.23 mm। अगर मैं बात करता हूँ फोन के बैक साइड की, तो आपको ग्लास का कंस्ट्रक्शन मिलता है स्टील के फ्रेम के साथ में, और जो साइड्स हैं वो बिल्कुल कर्व होकर एकदम मिल जाती हैं फोन के साइड वाला जो स्ट्रक्चर है उसके साथ में। ये काफी हद तक देखने को मिलता है Mi Note और Mi Note Pro जैसा। अगर मैं फ्रंट साइड की बात करूंगा तो यहाँ पे आपको एक होम बटन मिलता है, जो कि Xiaomi के लिए पहली बार ऐसा हुआ है कि एक होम बटन दिया है। उसमें आपको मिलता है फिंगरप्रिंट स्कैनर, और फोन काफी हद तक, इसमें कुछ गलत बात नहीं होगी कहना कि गैलेक्सी S7 या सैमसंग के जो फोन है वैसा लगता है, क्योंकि होम बटन के साथ में आपको ओवरऑल एक वैसी फील वो देता है। लेकिन डिजाइन ओवरऑल में काफी प्रीमियम है, काफी एकदम शानदार डिजाइन है। और सबसे खास बात यह कि एक तो बेजल्स ऑलमोस्ट नहीं है, दूसरी बात जो वेट है वो सिर्फ एक सौ उनतीस ग्राम है, तो काफी हल्का ये फोन है और काफी अच्छा है देखने में। इसमें जो कलर ऑप्शंस आपको मिलते हैं वो मिलते हैं तीन, जो है वो नॉर्मल मिलता है वो ग्लास बैक के साथ में, जो है ब्लैक, व्हाइट और गोल्ड। उसके अलावा एक सिरेमिक वर्जन है जो एक स्पेशल वर्जन होगा, सिर्फ वन ट्वेंटी एट जीबी में आएगा, तो उसका एक अलग से आपको कलर मिलने वाला है, वरना नॉर्मली आपको तीन कलर ऑप्शन के साथ में फोन मिलेगा। दोस्तों, अगर हम बात करते हैं फोन की टेक्निकल specifications की, तो जैसा कि Xiaomi का लेटेस्ट फ्लैगशिप फोन है तो डेफिनेटली सब कुछ एकदम हाई एंड होने वाला है। तो जो प्रोसेसर यूज किया है वो किया है स्नैपड्रैगन का 820, इसके साथ में आपको एड्रीनो का 530 जीपीयू मिल जाता है। स्क्रीन में आपको बता चुका हूं कि 5.15 इंच का क्वाड एचडी स्क्रीन है। फोन में आपको एनएफसी, ब्लूटूथ वगैरह सब कुछ मिल जाते हैं। फोन की जो battery है वो है तीन हजार एमएएच की, जो कि क्वालकॉम की क्विक चार्ज 3.0 को सपोर्ट करती है। लेकिन एक डिसअपॉइंटमेंट मुझे हुआ कि जो camera है वो इतना अच्छा नहीं रखा गया है। आपको 16 मेगापिक्सल का camera मिलता है, लेकिन जो एपर्चर है वो एफ टू पॉइंट जीरो है, जबकि Mi 4 में आपको एफ वन पॉइंट एट का एपर्चर देखने को मिलता था। तो यहाँ पे मैं थोड़ा डिसअपॉइंटेड हूँ। उन्होंने सोनी का सेंसर यूज किया I M X two nine लेकिन अगर एपर्चर वो 1.8 रखते तो एक अच्छी बात हो सकती थी, लेकिन 1. उसको 8 नहीं रखा गया है, सिर्फ 2.0 रखा गया है। फ्रंट कैमरा जो आपको मिलता है वो मिलता है एक चार मेगापिक्सल का कैमरा। चार मेगापिक्सल का जो कैमरा है वो एचटीसी का अल्ट्रा पिक्सल जैसा ही है, उसका जो पिक्सल साइज है वो काफी बड़ा है। उसका एपर्चर कितना है ये अभी तक डिटेल सामने नहीं आई है। उसके अलावा फोन आपको सिंगल सिम वेरिएंट में मिलता है, आपको इसके अंदर एक्सपेंडेबल स्टोरेज का ऑप्शन नहीं मिलता है। इनबिल्ट स्टोरेज के लिए आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, thirty two GB, sixty four GB और वन ट्वेंटी एट जीबी। ये तीनों ही जो स्टोरेज है दोस्तों ये U F C two point zero based है, यानी कि जो रीड राइट स्पीड्स आपको मिलती हैं वो एकदम अल्टीमेट मिलती हैं देखने में। ये नॉर्मल ट्रेडिशनल जो होता था E M M C five उस पर बेस्ड नहीं है, तो ये काफी फास्ट मेमोरी है, काफी लो पावर कंज्यूम करती है। फोन में आपको साथ में चार जीबी की रैम देखने को मिलती है जो कि D D R four RAM है, और काफी अच्छी बात है ये कि चार जीबी की रैम तो डेफिनेटली होनी चाहिए थी अगर आपने एक फ्लैगशिप फोन लॉन्च करना है तो। उसके अलावा फोन में नॉर्मल आपको सभी specification जो है वो मिल जाती हैं। यूएसबी टाइप सी बेस्ड ये फोन है, design ultimate, power house ultimate, Snapdragon eight twenty जो बेस्ट पॉसिबल है चार जीबी की रैम के साथ में, तो सारी चीज आपको अच्छी मिल जाती हैं। एक छोटा सा let down camera, वो छोटा है या बड़ा है वो तो आपकी प्रेफरेंसेस पे डिपेंड करेगा, लेकिन दोस्तों जो चीज इसकी सभी चीजों को दूर कर देती है, सभी कमियों को दूर कर देती है, वो है इस फोन की प्राइस। मतलब अगर आपको मैं बताऊंगा इस फोन में टोटल तीन मॉडल्स आते हैं, बत्तीस, चौसठ और एक सौ अट्ठाईस जीबी का। जो बत्तीस जीबी का मॉडल है उसके अंदर हालांकि आपको जो मिलता है स्नैपड्रैगन एट ट्वेंटी वो फुल अपनी टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज पे काम नहीं करता है, वो वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज पे काम करता है, लेकिन जो प्राइस है वो इंडियन रुपीज में बीस हजार नौ सौ समथिंग है। तो आप इमेजिन करो दोस्तों कि इक्कीस हजार रुपए आप खर्च करते हैं और आपको मिलता है क्वालकॉम एट ट्वेंटी। मतलब ये सभी चीजों को जितने भी स्टैंडर्ड सेट किए थे लेनोवो एक्स थ्री ने, वो सबके सब जो है वो हट चुके हैं। ये एकदम नया प्लेयर आने वाला है मार्केट में। दूसरा जो आपको ऑप्शन मिलता है सिक्सटी फोर जीबी का, उसकी जो प्राइस है वो है लगभग लगभग चौबीस हजार पांच सौ के आसपास, और जो आपको वर्जन मिलता है एक सौ अट्ठाईस जीबी का, उसकी प्राइस है इकतीस हजार पांच सौ के आसपास। तो इंडिया में ये जल्दी ही लॉन्च होने वाले हैं। अभी ये चाइना में एक मार्च से अवेलेबल हो जाएंगे, तो ये दुनिया का पहला फोन होगा जो एट ट्वेंटी के साथ में आपको मिलता है, जिसको आप परचेज कर सकते हैं एक्चुअली। वैसे तो और भी ऑप्शन हैं, जैसे गैलेक्सी एस सेवन है, एस सेवन एज है, या उसके अलावा एल जी का जी फाइव है, या उसके अलावा एल ई का है, लेकिन ये फोन है ये अभी आपको परचेज के लिए अवेलेबल नहीं है। तो एक मार्च से mi 5 जो है वो मिलने वाला है चाइना में, इंडिया में भी ये जल्दी अवेलेबल होने वाला होगा, और इस बार ये ग्लोबल लॉन्च की तैयारी कर रहे हैं, काफी कंट्रीज में इसको लॉन्च करने वाले हैं। तो सबसे पहला फोन होगा जो एट ट्वेंटी में आप ले सकते हैं, और जो प्राइस है मतलब अगर आप वो देखते हैं तो सारी कमियां माफ हैं इस फोन की। ओवरऑल जो प्रेजेंटेशन था वो काफी स्लो था एक्चुअली। मैंने काफी धीरे धीरे वो पहले बताया, हुगो बारा ने कंपनी के बारे में बताया कि क्या कंपनी है, चाइना में फर्स्ट चल रही है, क्या क्या इसके अंदर शिपमेंट्स किए हैं, कितने फोन्स में एम आई यू आई चलता है, क्या क्या नई नई चीजें हैं, पावर के बारे में काफी कुछ बताया कि हमने ये ये यूज किया है। तो काफी स्लो प्रेजेंटेशन था, लेकिन जो आपको आउटकम मिला है वो बहुत ही अच्छा मिला है। थोड़े से डिसअपॉइंटमेंट्स हैं यहाँ पे कि mi 5 plus एक आने का था तो उसका अभी भी कोई न्यूज नहीं है कि कब आएगा या कब नहीं आएगा। बैटरी का रूमर्स थे कि तीन हजार छह सौ एम एच की भी हो सकती है, तो वो थोड़ा सा एक let down है, लेकिन फिर भी specifications को देखते हुए तीन हजार एम एच की बैटरी काफी अच्छी है। आपको क्विक चार्ज थ्री इसके अंदर मिल जाता है। उसके अलावा जो फोन का डिजाइन है वो अल्टीमेट, आपको सभी लेटेस्ट ऑप्शंस मिलते हैं, एनएफसी हो चाहे वो ब्लूटूथ वाईफाई वगैरह जो भी है वो सब आपको मिल जाते हैं। इसके अंदर आपको साथ ही साथ कैटेगरी ट्वेल्व का मॉडम मिलता है स्नैपड्रैगन एट ट्वेंटी में।
जिसकी मदद से आप 600 Mbps तक की डाउनलोड स्पीड्स को एंजॉय कर सकते हैं अगर आप एक LTE network पे यूज करते हैं इस फोन को। और इस फोन में वॉइस ओवर LTE भी है, LTE advanced है जिसको हम बोलते हैं फोर जी प्लस, वो भी आपको इस फोन में देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल ये फोन जो है ये बिल्कुल एकदम नया प्लेयर निकल के आया है और आप ये मान लीजिए कि ये सब चीजों को डिस्ट्रॉय करने वाला है। अभी अपकमिंग चाहे वो वन प्लस थ्री हो तो वन प्लस थ्री के लिए भी पता नहीं क्या करने वाले हैं वन प्लस वाले, लेकिन ये प्राइस में अगर आपको ये चीजें मिल रही हैं तो कुछ और आपको देखने की सोचने की जरूरत ही नहीं है। जैसे ही इंडिया में लॉन्च होता है आपको ले लेना चाहिए इस फोन को। ये बीस हजार वाला लें या चौबीस वाला लें, बत्तीस हजार वाले को मैं रेकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि वन ट्वेंटी एट जीबी जो है वो इतनी ज्यादा जरूरत आपको नहीं पड़ेगी मेरे ख्याल से। अगर आप लेते हैं सिक्सटी फोर जीबी वाला तो एक अच्छी चॉइस रहेगी, चौबीस पच्चीस हजार का अगर ये सेम प्राइस में आता है, क्योंकि Xiaomi की जो प्राइसिंग होती है इंडिया में वो ऑलमोस्ट सेम रखते हैं चाइना से, और कभी-कभी तो ये थोड़ा सा और कॉम्पिटिशन क्रिएट करते हैं थोड़ी सी प्राइस को कम करके भी। तो देखते हैं किस प्राइस में आने वाले हैं। मेरे ख्याल से बीस बाईस हजार के आसपास होने वाला है बत्तीस जीबी वाला, चौबीस पच्चीस के आसपास में होने वाला है सिक्सटी फोर जीबी वाला, और थर्टी टू थर्टी थ्री के आसपास होने वाला है वन ट्वेंटी एट जीबी वाला। तो मेरा जो स्वीट स्पॉट होगा लेने के लिए वो होगा सिक्सटी फोर जीबी, क्योंकि आपको एक्सपेंडेबल इसमें ऑप्शन नहीं मिलता है तो बत्तीस से बढ़िया है कि दो चार हजार रुपए एक्स्ट्रा देखिए अगर आप सिक्सटी फोर जीबी ले लेते हैं तो। अदरवाइज मेरी इस फोन से कोई भी कंप्लेंट्स नहीं है, जो कंप्लेंट थी मैंने आपको बता दी है। सिर्फ एक कि camera अच्छा होना चाहिए था। ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि खराब है, वो भी एक कैपेबल camera होगा डेफिनेटली, जो उन्होंने सैंपल शॉट्स दिखाए हैं वो काफी अच्छे हैं, लेकिन और अच्छा हो सकता था। लेकिन डेफिनेटली उससे हो सकता है प्राइस थोड़ी सी बढ़ जाती, वो आपको इतनी कम प्राइस में नहीं मिल पाता। तो बहुत सारे फैक्टर्स होंगे, या फिर आपको जो फोन की बॉडी है उसके अंदर वो थोड़ा बाहर निकलता है, या कुछ ना कुछ उसके अंदर कमियां रही होंगी, लेकिन आपको अदरवाइज जो ये फोन मिलता है दोस्तों वो एकदम अल्टीमेट है। आप देख सकते हैं मैं आपको फोन की फोटोज दिखाता जा रहा हूँ साइड में, तो आपने सभी तरफ से फोन को देख लिया होगा, सारी specification आप देख चुके होंगे इस फोन की। अभी के लिए वीडियो बताया दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज उसको लाइक और शेयर कीजिए। आपका कोई भी सवाल और सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर आपने अभी तक Technical Guruji को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इधर इस लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना इसी तरह की टेक वीडियोस लेके आता रहता हूँ। अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।